जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा और विश्वसनीय YouTube channel Sainik Welfare1 में, जो देता है आपको बहुत ही अच्छी और रोचक भरी जानकारियाँ। तो दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही अच्छी जानकारी लेके आया हूं। यह है फैमिली पेंशन के संबंधित। मतलब फैमिली पेंशन वो होती है जो हमारे सरकारी कर्मचारी हैं, चाहे वो राज्य सरकार के हो चाहे वो केंद्र सरकार के हो, सभी को सेवानिवृत्ति के उपरांत जो फैमिली पेंशन मिलती है, जो उनको फैमिली पेंशन मिलती है, इनकी जानकारी के अभाव में बहुत से ऐसे कर्मचारियों के परिवार है जिन जो इस सुविधा से वंचित है। तो इस जानकारी को आप अंत तक देखें। इसमें मैंने पूरे स्टेप टू स्टेप बताया है कि किस किस को ये फैमिली पेंशन लागू होती है, किस हालात में लागू होती है और किस किस तरह से मिलती है और कितनी मिलती है और कब मिलती है, पूरा इसमें अच्छी तरीके से मैंने दिया है। तो ये सब्जेक्ट है कार्मिक मंत्रालय ने किए फैमिली पेंशन में बदलाव। जाने क्या होती है फैमिली पेंशन, किस किस को मिलती है, कितना मिलती है और कब मिलती है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं जानकारी की तरफ। जानकारी की तरफ बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मैं नई और अच्छी न्यूज़ के साथ में आपके साथ में बना रहूँ। पारिवारिक पेंशन सरकारी कर्मचारी की सेवा काल में मृत्यु की स्थिति में या सेवानिवृत्ति के उपरांत उसके परिवार को स्वीकृत किया जाता है, बशर्ते वह अपने मृत्यु के समय पेंशन प्राप्त कर रहा था। पारिवारिक पेंशन स्वीकृत करने के लिए परिवार को निम्न प्रकार से श्रेणीबद्ध किया जाएगा। यानी कि दोस्तों, जो एक पेंशन होता है वो उसका पूरे जीवन का, उसने जो सरकारी कर्मचारी रह के सरकार के अंदर जो सेवा दी है उसका मेहनताना के रूप में उसको ये दिया जाता है, उसे पेंशन बोलते हैं उसको। और जो फैमिली पेंशन होती है उसकी मृत्यु के उपरांत उसके डिपेंडेंट यानी उसकी पत्नी और बच्चों को दिया जाने वाला मेहनताना को फैमिली पेंशन कहते हैं। और फैमिली पेंशन कई तरीका प्रकार से श्रेणीबद्ध किया जाएगा और ये आगे मैं बता रहा हूँ किस किस प्रकार से ये मिलती है। श्रेणी वन, विधवा या विधुर, मृत्यु या पुनर्विवाह जो पहले हो तक, यानी कि कोई भी पेंशनर की पत्नी है या पेंशनर का पति है, वो पुनर्विवाह ना करे, पुनर्विवाह कर लेगा तो उसकी पेंशन बंद हो जाएगी, नहीं तो उसको मृत्यु तक फैमिली पेंशन लागू है। नंबर दो, पुत्र पुत्री, विधवा पुत्री भी शामिल है, विवाह पुनर्विवाह के दिन तक या कमाना शुरू करने के दिन या 25 वर्ष की उम्र पहुंचने तक जो पहले हो। यानी कि दोस्तों, कोई भी सरकारी कर्मचारी है उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसकी यदि पुत्र और पुत्री है तो 25 वर्ष तक की उम्र तक उसको फैमिली पेंशन लागू है, या वो कमाना शुरू कर, कर दे तब तक उसको लागू है। और उसमें सबसे मेन इम्पोर्टेंट बात यह है कि कोई भी सरकारी कर्मचारी है उसकी पुत्री यदि वो विधवा पुत्री है तो उसको भी फैमिली पेंशन लागू है, बशर्ते उसके कोई सोर्स ऑफ इनकम यानी वो कमा कमाना शुरू करना नहीं होना चाहिए, तो उसको उसकी मृत्यु तक तमाम उम, तमाम उम्र तक उसको वो फैमिली पेंशन लागू है जिसके पिताजी या माताजी कोई भी सरकारी कर्मचारी थे और वो पेंशन ले रहे थे, तो उस पुत्री को जो विधवा पुत्री है उसको भी वो फैमिली पेंशन लागू है, बशर्ते वो कमा ना रही हो। श्रेणी दो, अविवाहित अविवाहित विधवा तलाकशुदा पुत्री जो श्रेणी एक में शामिल न हो, विवाह पुनर्विवाह के दिन तक या कमाना शुरू करने के दिन तक या मृत्यु के दिन तक जो पहले हो। माता पिता जो कि पूर्ण पूर्ण रूप से सरकारी कर्मचारी पर आश्रित थे जब वह जिंदा था, इसके अतिरिक्त सरकारी कर्मचारी ने अपने पीछे विधवा या बच्चे नहीं छोड़ा हो। माता पिता अविवाहित तलाकशुदा विधवा पुत्रियों को पारिवारिक पेंशन मृत्यु के दिन तक जारी रहेगी। यानी कि दोस्तों इसमें पुत्र और पुत्री और विधवा पुत्री के बारे में जो मैंने बताया वो तो है ही। उसके बाद में यदि कोई पेंशनर पेंशन ले रहा हो और उसकी मृत्यु के पश्चात उसके माता पिता को भी वो पेंशन लागू है, वो पेंशन उनके माता पिता को तब लागू है जब पेंशनर के पीछे कोई आश्रित ना हो, ना उसकी पत्नी हो, ना उसके कोई पुत्र और पुत्री हो। यदि उनमें से कोई होगा तो उनको लागू होगी, उनमें से यदि कोई भी नहीं है तो वो उनके माता पिता को भी लागू है। और इसमें तलाकशुदा और विधवा पुत्रियों को भी वो लागू है, जैसा कि वो शर्त मैंने बताया था कि वो कमाई ना कर रही हो उसको वो लागू है। श्रेणी दो में अविवाहित विधवा तलाकशुदा पुत्रियों तथा माता पिता को पारिवारिक पेंशन तभी दे होगी जब श्रेणी एक के सभी पात्र सदस्यों की पात्रता समाप्त हो जाएगी और कोई भी अशक्त बच्चा पारिवारिक पेंशन प्राप्त करने के लिए नहीं होगा। विभिन्न श्रेणियों में बच्चों को पारिवारिक पेंशन उनके जन्म के अनुसार देय होगी और उनमें से छोटा पारिवारिक पेंशन का पात्र नहीं होगा जब तक कि उसके बड़ा उस श्रेणी में पारिवारिक पेंशन प्राप्त करने के लिए अपात्र नहीं हो जाएगा। यानी कि दोस्तों इसके अंदर भी ये प्रावधान भी है कि जो पेंशनर पेंशनर ले रहे हैं उनके कोई अशक्त बच्चा है यानी कोई विकलांग बच्चा है उसको भी उसको पारिवारिक पेंशन लागू है उसकी मृत्यु के उपरांत। यदि कोई पेंशन ले रहा है और पेंशन लेने के लेते लेते उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसको भी पेंशन उसकी पत्नी को लागू होती है। पर यदि पति और पत्नी दोनों खत्म हो जाते हैं तो उसकी विधवा बच्ची और विकलांग बच्चे को भी वो पेंशन लागू होती है, बशर्ते उसकी कोई सरकारी नौकरी ना लगी हो। और इसमें यदि किसी के दो बच्चे हैं तो बड़े वाले को वो पेंशन लागू होती है और बड़े वाले की यदि उम्र 25 साल क्रॉस कर जाती है तो वो पेंशन छोटे वाले को लागू हो जाती है। तो दोनों में से एक को ही लागू होती है। और विकलांग बच्चे को यदि वो कमाना शुरू नहीं कर रहा है तो विकलांग बच्चे को तो ता उम्र उसकी पेंशन लागू होती है।
नई दिल्ली केंद्र सरकार के दिवंगत कर्मचारियों की विधवा व तलाकशुदा बेटियाँ भी पारिवारिक पेंशन पाने की हकदार है। इस मुद्दे पर कई मंत्रालयों और विभागों ने स्पष्टीकरण मांगा था। इसके बाद कार्मिक मंत्रालय ने हाल ही में इस संबंध में सर्कुलर जारी किया है। दरअसल पारिवारिक पेंशन सरकारी कर्मचारी के निधन के बाद उनके आश्रित बच्चों को दिया जाता है। कुल पारिवारिक पेंशन और महँगाई राहत से कम कमाने वाले बच्चों को भी आश्रित माना जाता है। इसलिए सरकारी कर्मचारी और उसकी पत्नी, महिला कार्मिक होने पर पति के निधन के बाद सिर्फ आश्रित और अन्य शर्तों को पूरा करने वाले बच्चों को पारिवारिक पेंशन के लिए योग्य माना जाता है। इसी तरह इन शर्तों को पूरा करने वाली विधवा व तलाकशुदा बेटियों भी अभिभावक की मौत के बाद पेंशन पाने का हकदार है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है, नियम के मुताबिक 25 साल से कम उम्र के अविवाहित बच्चों को पारिवारिक पेंशन तब दिया जाता है जब अभिभावक माता या पिता का निधन हो जाए या वह दूसरी शादी कर ले। तत्पश्चात विकलांग बच्चे को आजीवन पेंशन दिया जाता है। इसके बाद अविवाहित विधवा या तलाकशुदा बेटियाँ 25 वर्ष से अधिक पेंशन पाने की हकदार है। जैसा कि डिटेल में मैंने आपको श्रेणी वाइज समझा दिया है। इसमें ये सर्कुलर जारी किया गया है। सर्कुलर को आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं कि किस किस कंडीशन में ये लागू होता है। इसके तीन पेज हैं, पूरा इसमें दिया गया है। और पारिवारिक पेंशन की दर ये किस प्रकार से मिलती है? नंबर एक, सामान्य दर। पारिवारिक पेंशन की सामान्य दर सरकारी कर्मचारी द्वारा आहरित अंतिम प्रलब्धियों का तीस परसेंट होता है। मतलब उसकी जो वो जो फैमिली पेंशन ले रहा था, खुद जो जो पेंशन जाने वाला कर्मचारी है वो अपनी पेंशन ले रहा था, उसके ख़त्म होने के बाद यानी उसके मृत्यु के उपरांत उसके जो डिपेंडेंट्स है, उसके जो आश्रित है, उसको उसकी पेंशन का तीस परसेंट मिलता है। नंबर दो, बढ़ी हुई दर। यदि कर्मचारी की मृत्यु सात साल की निरंतर सेवा के उपरांत हो जाता है तो उक्त कर्मचारी को दिया जाने वाला पारिवारिक पेंशन की दर उसके द्वारा प्राप्त अंतिम प्रलब्धियों का पचास प्रतिशत होता है। इस प्रकार स्वीकार्य राशि कर्मचारी की मृत्यु की तिथि के अगले दिन से सात वर्ष की अवधि या मृत कर्मचारी के सड़सठ वर्ष की उम्र पूर्ण करने की तिथि जो भी कम हो तक भुगतान योग्य होगी। पारिवारिक पेंशन सरकारी कर्मी के मृत्यु की तिथि के अगले दिन से भुगतान योग्य हो जाती है तथा पारिवारिक पेंशन की बढ़ी हुई दर की समाप्ति के उपरांत दी जाने वाली पेंशन राशि सामान्य दर से ही दी जाएगी। नंबर तीन, कर्मचारियों की सेवाकाल के दौरान मृत्यु होने पर पारिवारिक पेंशन की बढ़ी हुई दर दस वर्षों तक देय होगी। तो ये पेंशन की दर है जिस प्रकार से पेंशन मिलती है।
तो दोस्तों, इस पोस्ट में मैंने जितनी हो सके उतनी जानकारी देने की कोशिश करी, करी है और इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं ताकि बहुत से परिवार ऐसे हैं जिनके माता या पिता जो पेंशन लेते थे उनके मृत्यु होने के पश्चात वो इस इन सुविधाओं का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। तो कृपया करके इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि किसी एसआई को ये सहायता मिल सके। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी और मैं जो भी पोस्ट डालता हूँ कृपया करके आप कमेंट ज़रूर लिखें और आपको और भी कोई नई जानकारी चाहिए तो उसके बारे में ज़रूर लिखें ताकि मैं कंटिन्यू अच्छी और ताज़ा न्यूज़ के साथ में आपके साथ में बना रहा हूँ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।